यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें। नमस्कार, आज हम लोग भारत और नेपाल के बीच में जो डिस्प्यूट चल रहा है इस समय, या नेपाल भारत और नेपाल के बीच में तो डिस्प्यूट नहीं है, लेकिन नेपाल उसको डिस्प्यूटेड बनाने की कोशिश कर रहा है लगातार, और जिस प्रकार से उन्होंने अपनी संसद में एक विधेयक पेश किया है टेरिटरी को लेकर कि उनकी कुछ टेरिटरी भारत के कब्जे में है और वो अपना नक्शा चेंज करना चाहते हैं। इस विषय पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं कि भारत और नेपाल के बीच में अभी तक क्या-क्या ट्रीटियाँ हुई, भारत और नेपाल के संबंध कैसे रहे, अंग्रेजों के समय पर संबंध कैसे रहे, राजशाही के समय पर संबंध कैसे रहे, पंडित जवाहरलाल नेहरू के समय पर संबंध कैसे रहे, और उसके बाद कौन-कौन सी ट्रीटियाँ इस प्रकार की हुई जिससे कि इंडो और नेपाल के बॉर्डर को फिक्स करते हैं। राजशाही का गोरखा युद्ध के नाम से एक युद्ध हुआ 1814 में और वो 1816 तक चला। इसमें 2 दिसंबर 1815 को भारत की एक ट्रीटी हुई और ये ट्रीटी रेक्टिफाई हुई 4 मार्च 1816 को, 1816 को। किसके किसके बीच में हुई? British India British East India Company उस समय हुआ करती थी। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का नेपाली वार हुआ था। उस वार में नेपाल सरकार की तरफ से उनके राजगुरु गजराज मिश्रा और उनकी मदद करने के लिए, उनको साथ देने के लिए एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर चंद्रशेखर उपाध्याय ने ट्रीटी साइन की और ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से लेफ्टिनेंट कर्नल पेरिस बैडशॉ ने ट्रीटी साइन की। इस ट्रीटी में 9 या 10 आर्टिकल हैं। इन आर्टिकल्स में जो बाउंड्रीज हैं वो बाउंड्री आर्टिकल 3 से गवर्न होती है इस ट्रीटी की, कि भारत की बाउंड्री क्या होगी और कहाँ कहाँ पर होगा, मतलब कहाँ पर नेपाली क्षेत्र होगा और कहाँ पर भारतीय क्षेत्र होगा। और नेपाल के राजा ने इस ट्रीटी में स्वीकार किया कि हम वो क्षेत्र जो आज की तारीख में ईस्ट इंडिया कंपनी के पास जा रहे हैं या इस ट्रीटी के तहत जो माना जाएगा उस क्षेत्र में कभी भी इंटरवीन नहीं करेंगे। जैसे नेपाल सिक्किम में इंटरवीन करता था, गढ़वाल में इंटरवीन करता था, इवन वहाँ कुछ सरदारों से वसूली भी कर लेता था, उधर से लूटपाट भी कर लेता था। ऐसा एक प्रकरण आया है। ये कहना एक कहा गया कि नेपाल कभी युद्ध नहीं हारा, ऐसा नहीं है। 1814 का वार ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से नेपाल हार गया था। वो अलग बात है कि नेपाल को उन्होंने अपना गुलाम नहीं बनाया, लेकिन सुजरेंटी में उसको रखा। सुजरेंटी से मैं इसलिए कहता हूँ सुजरेंटी में क्योंकि 1835 की जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है, उस एक्ट में जो डेफिनेशन है सेक्शन 310 में इंडिया की, उस डेफिनेशन में कहा गया है कि भारत Include Bharat, India is British India including princely states. तो इंडियन टेरिटरी कहाँ तक मानी गई है? इंडियन टेरिटरी सनातन काल से जो, जो एक फिक्स्ड बॉर्डर माना गया है, हालांकि आगे पीछे होता रहा है, लेकिन जो फिक्स्ड बॉर्डर माना गया वो हिंदुकुश माउंटेन से लेकर, यानी कि हिमालयन क्षेत्र को मिलाते हुए, हिमालय इंडिया में हमेशा माना गया, हिमालय के उत्तर में चीन या तिब्बत और उसके इधर हिमालय से लेकर और सिंधु तक, यानी कि हिंद महासागर आज का, वहां तक भारत की बाउंड्रीज मानी गई हैं। इन बाउंड्रीज के अंदर जो भी रहता है उसमें एक हिस्सा ब्रिटिश इंडिया का है और बाकी साढ़े पाँच सौ या छह सौ अलग-अलग, अ, राइटर्स अलग-अलग प्रकार की बात करते हैं, वो प्रिंसली स्टेट्स हैं। 1835 की जो, अ, डेफिनेशन है उसमें प्रिंसली स्टेट आता है। उसका प्रमाण ये भी है कि 1816 में जब, अ, भारत का और मतलब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का और राजा का जो, अ, ट्रीटी हुई, उस ट्रीटी में ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना एक व्यक्ति जिसको रेजिडेंट कहा करते थे, एक रेजिडेंट वहां पर अपॉइंट किया और भारत में जितने भी प्रिंसली स्टेट्स हैं उन प्रिंसली स्टेट्स में जो, अ, राजा राज्य करते थे उन सभी में एक ही प्रकार का की व्यवस्था थी और वो व्यवस्था थी कि वहां पर रेजिडेंट ब्रिटिश इंडिया भेजती थी और रेजिडेंट के माध्यम से वहां पर काम होता था। यानी कि कोई भी एक्टिविटी, कोई भी एक्ट, कोई कानून कुछ भी पास करेगी अगर वो प्रिंसली स्टेट तो वो रेजिडेंट को देगी और रेजिडेंट को अगर आवश्यकता पड़ी तो वहां पर अप्रूवल देगा और नहीं तो फिर वो, अ, गवर्नर जनरल से पूछेगा। गवर्नर जनरल, जनरल को भी अगर कोई प्रॉब्लम होती तो वो वॉइसरॉय से पूछेगा, वॉइसरॉय आगे, अ, अ, इंडियन मिनिस्टर से पूछेगा, मिनिस्टर फॉर इंडिया, और वो अपनी पार्लियामेंट में अपने किंगडम राजशाही से बात करेंगे, तब ये पूरा कंक्लूजन निकलेगा अगर लंबा बढ़ता है तो। तो 1816 की ट्रीटी में एक रेजिडेंट का अपॉइंटमेंट नेपाल में हुआ, जिससे ये पता लगता है कि नेपाल भी वो प्रिंसली स्टेट हुआ करती थी जिस प्रकार से बाकी प्रिंसली स्टेटें हुआ करती थी। उस प्रिंसली स्टेट को क्यों भारत सरकार उस समय नहीं लेकर आई और पंडित नेहरू ने किस प्रकार, अ, नेपाल के साथ नई ट्रीटी कर ली और वो ट्रीटी 1950 में की, किस कारण से की, क्यों नहीं उसका, अ, विलय किया गया, ये सब विषय बात के हैं। लेकिन जो बाउंड्री है 1816 की, और एक बात और ध्यान रखने की इसमें बात है कि 1816 की जो ट्रीटी है उसके अलावा भारत की कोई भी ऐसी ट्रीटी नेपाल के साथ नहीं हुई जो नेपाल की बाउंड्री को फिक्स करती हो या नेपाल की बाउंड्री को वो बताती हो। इसके 1816 की जो ट्रीटी है उस ट्रीटी को सक्सीड करते हुए एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग ट्रीटी 1923 में हुई। उसके बाद एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग ट्रीटी हमारी 1950 में हुई। 1950 में जो इंडिपेंडेंट इंडिया की ट्रीटी हुई उस ट्रीटी में हमने जो बाउंड्री उनके पास ऑलरेडी थी उस बाउंड्री को रिकॉग्नाइज कर दिया और रिकॉग्नाइज करने के बाद कहा कि हमारे आपके ऐसे संबंध रहेंगे, आप हमारे प्रोटेक्टोरेट स्टेट रहेंगे। प्रोटेक्टोरेट स्टेट से मतलब है कि हमारी फौजें आपकी मदद करेंगी और ऐसा हुआ भी। जब चाइनीज इन्वेशन हुआ 1949 में, कम्युनिस्ट इन्वेशन हुआ 1949 में, तो, अ, नेपाल की सरकार को यह महसूस हो गया कि जो कम्युनिस्ट फिलॉसफी नेपाल में है वो ऐसा ना हो कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल को ये चीन वाले सपोर्ट कर दें और हमारे लिए समस्याएं खड़ी हो जाएं। इसलिए हमारी जो नई ट्रीटी हुई उस ट्रीटी के अनुसार वो मेरा प्रोटेक्टोरेट स्टेट बना। जैसे कि प्रोटेक्टोरेट स्टेट कभी आ, सिक्किम हुआ करता था, प्रोटेक्टोरेट स्टेट हमारा आ, बहुत पहले जब जब तक जब तक कब्जा नहीं किया था तब तक तिब्बत हुआ करता था। प्रोटेक्टेड स्टेट हमारा आज का जो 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 टेरिटरीज हैं जिसमें अभी डिस्प्यूट चल रहा था डोकलाम वाला, वो टेरिटरीज हमारी आ, हमारे प्रोटेक्टोरेट स्टेट हैं जिसको भूटान हम कहते हैं। तो प्रोटेक्टोरेट स्टेट का मतलब होता है कि आप ऑटोनॉमस बॉडी होंगे, आप अपनी सरकार चलाएंगे, हमें उससे कोई मतलब नहीं, आप अपनी लोकल फोर्सेस रखेंगे, लेकिन जब भी इंटरनेशनल प्रेशर आपके खिलाफ आएगा तो हम आप हम बॉर्डर पर आपके लिए खड़े होंगे और हम आपके बिहाफ पर लड़ेंगे। ऐसी हमारी ट्रीटी 1950 में हुई और इसी प्रकार की ट्रीटी हमारी 1816 में हुई। 1816 की जो ट्रीटी हुई उस ट्रीटी में चाहे वो काली नदी हो, खासतौर से जो सबसे बड़ी नदियों में है वो काली नदी है, काली नदी के साउथ का एरिया यानी कि तराई का एरिया, मैशी नदी के तराई का एरिया, वर्मा के तराई का एरिया या गंडकी के तराई का एरिया, कोशी नदी के तराई का एरिया, ये सारे एरिए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को मिल गए, जिसको आज आप मधेशी लैंड कहते हैं। और हम सब जानते हैं कि मधे जब नया कॉन्स्टिट्यूशन ये कम्युनिस्टों ने वहां पास किया तो इन्होंने मधेशियों को दोयम दर्जे का माना। क्यों? क्योंकि वो नेपाली, उनको नेपाली नहीं मानते हैं, नेपाली पहाड़ी नहीं मानते, वो उनको इंडियन मानते हैं। वो उनका मानना भी बिल्कुल ठीक है। क्यों? क्योंकि वो टेरिटरी इंडिया की है। ऑफिशियली 1816 की जो ट्रीटी है उसके अनुसार वो सारी टेरिटरी जो आज मधेशी लैंड कही जाती है, जिसको नेपाल कब्जे में रखे हुए है, वो ऑफिशियली भारत की लैंड है। अब सवाल आता है कि वो लैंड नेपाल के पास वापस कैसे गई और डिस्प्यूट यहां तक पहुंचा कैसे? ये कम्युनिस्टों ने क्या वहां बीज बोना शुरू किया? क्या वहां की जो राजशाही है वो भारत के पक्ष में थी? क्या राजशाही के खिलाफ, भारत के खिलाफ एक मूवमेंट तैयार हुआ जिसको सपोर्ट करते हुए राजशाही वहां समाप्त हुई? इन विषयों पर हम लोग चर्चा करें तो मेरे को लगता है कि एक सारगर्भित बात हम निकाल पाएंगे। जैसे अठारह सौ सत्तावन का भारत, ये 1816 की ट्रीटी हुई, अठारह सौ सत्तावन का भारत में पहली क्रांति मानी, वीर सावरकर ने भी ये पहली स्वतंत्र आंदोलन माना, बड़ा आंदोलन। अठारह सौ सत्तावन का ये जो आंदोलन हुआ, इस आंदोलन में नेपाल ने अंग्रेजों का साथ दिया, जबकि नेपाल 1814 में युद्ध हार चुका, 1815 में युद्ध हार चुका है, दिसंबर में वो ट्रीटी कर चुका है, उन 1816 में वो रेक्टिफाई कर चुके हैं। लेकिन फिर चूंकि वो एग्रीमेंट उनके बीच में था कि नेपाल किसी भी हालत में भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की सरकार को मेंटेन रखेगा और अगर चीन कभी नेपाल की तरफ आता है तो ईस्ट इंडिया कंपनी आपको प्रोटेक्ट करेगी और आप एक बीच में ट्रांजिशनल एरिया के रूप में रहेंगे। देखिए, एक चीज हमेशा ध्यान रखिए, अंग्रेजों ने जीत लिया था तो अंग्रेज उस पर कब्जा भी कर सकता था, लेकिन जब अंग्रेज को वहां इकोनॉमिकल लाभ नहीं मिलता है तो वो ट्रीटियां करके छोड़ देता था। और चूंकि बगल में चीन खड़ा हुआ था, इसलिए चीन और भारत के बीच में एक ट्रांजिशन एरिया को वो रखना चाहता था ताकि भारत और चीन का कभी युद्ध ना होने पाए और वो यहां से जो शोषण कर रहा है वो करता रहे। यही हाल उन्होंने उन्होंने रशिया के मामले में भी किया। जो रशियन बॉर्डर है कश्मीर का, उस एरिया में भी ट्रांजिशन एरिया हुंजा और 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 दादरा और बहुत सारे एरिया उन्होंने कवर, कवर करके रखे थे और महाराजा हरि सिंह या या जो गुलाब सिंह की सरकार थी उसको एक इंडिपेंडेंट ऑटोनॉमस सरकार बनाकर रखा था। ये अंग्रेज की पुरानी एक विधि थी कि हम बड़े कंट्री से कंफ्लिक्ट नहीं करेंगे, छोटे छोटे को जीतकर अपना साम्राज्य बढ़ाएंगे। ऐसे अगर नेपाल को वो कब्जा कर लेते तो शायद भारत की बाउंड्री उस समय चीन के साथ लग जाती और अंग्रेजों को चीन से ज्यादा खतरा था, इसलिए उन्होंने ट्रांजिशन एरिया में नेपाल को अक्षुण्ण रखा। जबकि नेपाल का राजा तब से लेकर और लगातार अपने आप को ऑटोनॉमस कहते हुए वो लगातार ये कहता रहा कि भारत ही है और भारत की ही जिम्मेवारी बनती है कि भारत हमको प्रोटेक्ट करे। इसलिए 1816 से लेकर अभी तक हम प्रोटेक्टोरेट स्टेट बने रहे। बाद में अभी ये 2008 के बाद उन्होंने ये टाई अप तोड़ने शुरू किए हैं। और दुर्भाग्य हमारा यह है कि 2008 में जो केंद्र में सरकार थी उस सरकार ने हमारे कॉन्फिडेंस बिल्डिंग में बहुत काम नहीं किया। नतीजा निकला कि नेपाल हमसे थोड़ा थोड़ा दूर चल, होता चला गया और चूंकि कम्युनिस्ट फिलोसफी वहां पर बढ़ती चली गई इसलिए चाइना का प्रभाव बढ़ता चला गया और चाइना उनको डेटा उल्टे सीधे प्रोवाइड कर करके उनको भड़काता रहता है लगातार। इस विषय पर मैं ये बताना चाहता हूं कि 1816 की जो ट्रीटी है उसमें जो मैंने बाउंड्रीज बताई ये मधेशी क्षेत्र भारत का है। अब उनके पास क्या कैसे 1857 की जो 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 क्रांति हुई भारत में उसमें नेपाल ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का सहयोग किया। सहयोग करने के नाते उन्होंने इस टेरिटरी को नेपाल को अनऑफिशियली बिना किसी ट्रीटी के नेपाल को अनऑफिशियली वो दे दी। क्योंकि वो नेपाल पहले भी नेपाल उसको उससे टैक्स वसूली करता था इसलिए वो नेपाल को दे दी 1860 में। वो मधेशी लैंड अब नेपाल चला गया, जबकि ऑफिशियली ट्रीटी वाइज वो भारत का आज भी अंग है। मतलब अगर हम ट्रीटियों की बात करें तो वो भारत का अंग होना चाहिए। अभी 1906 1905 में बंगाल विभाजन का आंदोलन हुआ। उस आंदोलन में फिर से नेपाल ने अंग्रेजों का साथ दिया और अंग्रेजों का साथ देना 1905 और 6 में का मतलब था कि नेपाल को फिर कुछ कंसेशन देना, और नेपाल को अब जो नए कंसेशन मिले उसमें जो मधेशी लैंड आज की है वो बाउंड्री थोड़ी और एक्सटेंड कर दी गई और उसके टैक्सेस नेपाल के पास जाने लगे। इस प्रकार ये जो मधेशी लैंड है जो ऑफिशियली 1816 की ट्रीटी के अनुसार हमारी है, वो ट्रीटी वो, वो जो है वो नेपाल के कब्जे में है। ये बहुत बड़ा लैंड है, इसलिए इस पर डिस्प्यूट है। हालांकि भारत सरकार उसको प्रोटेक्टरेट स्टेट मानती रही, अपना ही संरक्षण में मानती रही, जैसे भूटान को मानती है, जैसे सिक्किम को मानती रही और जैसे कभी तिब्बत को मानती रही। लेकिन हमारी स्वतंत्रता के बाद जो सरकारें बनी उन सरकारों ने तिब्बत पर ध्यान नहीं दिया और नतीजा निकला कि तिब्बत पर कम्युनिस्टों ने कब्जा कर लिया। हमने उसके बाद भी ध्यान नहीं दिया। हालांकि हम हमारी पॉलिसी चूंकि हजारों वर्ष की तिब्बत हमारा हिस्सा है ऐसी रही है, इसलिए तिब्बत की जो गवर्नमेंट थी वो इन एग्जाइल भारत में हमने शिमला में बनवा दी। तो दलाई लामा आज भी वो सरकार में है। ये प्रकरण उन्होंने सिक्किम में भी करने की कोशिश की। सिक्किम को जब जब कम्युनिस्टों से लगा तो वो सिक्किम सीधा सीधा उसने पूरे अधिकार अपने ट्रांसफर कर दिए। ये काम वो भूटान में भी कर रहे हैं और ये काम अब वो नेपाल में कर रहे हैं। नेपाल में वो कैसे कर रहे हैं कि जब मैंने कहा कि 1950 की हमारी ट्रीटी हुई, एक तो 1923 की ट्रीटी हुई जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग थी। कॉन्फिडेंस बिल्डिंग का मतलब जो मधेसी लैंड उन्होंने दे दिया, दे दिया मतलब कब्जा वहां से अपना हटा लिया और धीरे धीरे नेपाली सेनाएं वहां पर आने लगी और नेपाल उस, उस पर टैक्स लेने लगा। तो 1923 में ये कॉन्फिडेंस बिल्डिंग हुई कि भारत और नेपाल आपस में मिलकर बात करेंगे, भारत और नेपाल की कोई कंफ्लिक्ट नहीं होंगे, भारत और नेपाल मिलकर कम्युनिस्टों से निपटेंगे, चीन के विस्तारवादी नीति के खिलाफ हम खड़े होंगे, चीन आ, को हम डिफेंड करेंगे। ऐसे ये 1923 की ट्रीटी है। अब स्वतंत्रता हुई तो स्वतंत्रता के समय पर जब 25 जुलाई सन उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन ने प्रिंसली स्टेट्स को बुलाया और कहा कि भाई आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, आप चाहें तो आ, मतलब डोमिनियन ऑफ इंडिया या डोमिनियन ऑफ पाकिस्तान जा सकते हैं। नेपाल में भी सेम सिचुएशन थी, वो भी हमारा एक प्रिंसली स्टेट था, इसलिए नेपाल के प्रिंसली स्टेट को भी भारत में उस समय विलय होना था। लेकिन उस समय की सरकार ने 1950 में नेपाल के साथ एक नई ट्रीटी कर ली और 1950 की जो ट्रीटी हुई वो ट्रीटी में ये नेपाल ने आशंकाएं जताई कि भाई कम्युनिस्टों का प्रभाव नेपाल में बढ़ रहा है, इसलिए कम्युनिस्ट कभी भी हमारी तरफ 1949 में कब्जा कर ही चुके थे उस पर आ, आ, चीन पर कम्युनिस्ट, तो जाहिर सी बात है कि वो तिब्बत की तरफ बढ़ रहे थे, तिब्बत के अलावा वो नेपाल की तरफ बढ़ते, नेपाल के अलावा भूटान और ये सब उनकी तरफ वो बढ़ ही रहे थे। चूंकि वो उन तरफों में बढ़ रहे थे इसलिए नेपाल ने भारत के साथ ट्रीटी करना उचित समझा और नेपाल प्रोटेक्टोरेट स्टेट जैसे ब्रिटिश इंडिया का हुआ करता था वैसे ही उसने अपने आप को कंटिन्यू रखा। हमने बॉर्डर खोल दिए और कहा कि भाई एक दूसरे के नेशनलिस्ट को एक दूसरे के क्षेत्र में जाने से कोई रोका नहीं जा सकता, एक दूसरे के यहाँ व्यापार करने से नहीं रोका जा सकता, एक दूसरे के यहाँ जॉब करने से नहीं रोका जा सकता। इसलिए आप देखेंगे कि जो राजपत्रों में वैकेंसी भारत में निकलती है उसमें कहा जाता है वो भारत का नागरिक हो, नेपाल का नागरिक हो या भूटान का नागरिक हो। पहले प्रोटेक्टरेट स्टेट के रूप में श्रीलंका भी हुआ करता था, हालांकि सीलोन जब उसका नाम हुआ करता था, हमने 1950 के बाद श्रीलंका के साथ वो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग नहीं कर पाए, इसलिए वो धीरे धीरे करके हमसे दूर होता चला गया। वो भी हमारा प्रोटेक्टरेट स्टेट अंग्रेजों के समय पर हुआ करता था। 1950 में जो ट्रीटी हुई उसमें हमने कहा कि जो आज की बाउंड्री है, क्योंकि अगर 1816 की ट्रीटी पर भारत सरकार बात करेगी तो फिर वो मधेशी लैंड जो नेपाल के कब्जे में है वो उसको छोड़ना पड़ेगा। इसलिए 1950 में भारत सरकार ने कॉन्फिडेंस बिल्डिंग करने के लिए एक नई ट्रीटी कर ली और उस ट्रीटी में यह कहा गया कि एक दूसरे के प्रति हमारी जो बाउंड्रीज हैं, जहां पर हम उपस्थित हैं वहीं पर हम अपनी बाउंड्रीज मान लेंगे और हम एक दूसरे के साथ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग करेंगे। भारत सरकार जब भी चीन की तरफ से या कोई विदेशी हमला या कोई विदेशी प्रॉब्लम आएगी तो भारत सरकार सामने आकर रक्षा करेगी नेपाल की। हालांकि ऐसा भी कहा जाता है कि उसके बाद नेपाल के राजा ने कई बार प्रयास किया कि भारत की सेनाएं परमानेंटली हमारे यहां लग जाएं। पहले परमानेंटली भारत की सेनाएं लगी हुई भी थीं, लेकिन कम्युनिस्टों के ये कॉन्फिडेंस बिल्ड, कम्युनिस्टों के प्रभाव की वजह से वो, वो जो हमारी सेनाएं थीं वो धीरे-धीरे करके नेपाल ने डिप्यूट करना शुरू कर दिया और हम वापस भी लेते चले गए। हम कॉन्फिडेंस बिल्डिंग उनके साथ नहीं रख पाए। जैसे हमारी भूटान में सेनाएं पड़ी हैं वैसे ही नेपाल में कभी हमारी सेनाएं हुआ करती थी। अभी बात यह आती है कि 1950 की जो ट्रीटी है उस ट्रीटी में जो बाउंड्री नेपाल की आज की तारीख में है वो बाउंड्री वहीं पर रहनी चाहिए। अगर 1950 की ट्रीटी को नेपाल तोड़ना चाहता है और वो अपने यहां विधेयक पास करना चाहता है तो उसको ये ध्यान देना पड़ेगा कि 1950 की ट्रीटी जैसे ही टूटती है, क्योंकि उस ट्रीटी में यह भी लिखा गया था कि इससे पहले की जितनी ट्रीटियां हैं वो ट्रीटियां सारी के ऊपर ये वाली ट्रीटी सुपरसीड करेगी 1950 वाली, इसलिए मधेशी लैंड उनके पास है। अगर 1950 की ट्रीटी वो तोड़ते हैं, अगर वो वो बाउंड्रीज को बताते हैं कि ये भी क्षेत्र मेरा है, तो इसका मतलब है कि 1950 की ट्रीटी को वो तोड़ रहे हैं। 1950 की ट्रीटी को अगर वो तोड़ते हैं तो 1950 की ट्रीटी में आर्टिकल 9 में एक व्यवस्था दी गई थी कि ये ट्रीटी तोड़ने से पहले एक साल का नोटिस देना पड़ेगा आपको, और एक साल का जब आप नोटिस देंगे एक दूसरे के, यानी हम तो भारत तोड़ना चाहे तो नेपाल को एक साल का नोटिस देना पड़ेगा, अगर नेपाल तोड़ना चाहे तो भारत को एक साल का नोटिस देना पड़ेगा उसको। एक साल के नोटिस के बाद ही वो ट्रीटी ब्रेक हो सकती है, अदरवाइज वो ट्रीटी कंटिन्यू रहेगी। ना तो नोटिस दिया गया, ना कॉन्फिडेंस बिल्डिंग किया गया, ना बात की गई। कम्युनिस्टों ने, कम्युनिस्ट की सरकार जब वहां पर आई तो चाइना के प्रभाव में एक नया डिस्प्यूट खड़ा करे और भारत और नेपाल के संबंध कभी स्टैब्लिश ना हो पाए, क्योंकि चाइना की कूटदृष्टि लगातार नेपाल पर है। लेकिन भारत चूंकि वहां पर खड़ा है, तिब्बत में भारत खड़ा था, सिक्किम में भारत खड़ा था, इसलिए वो उस अपनी विस्तारवादी नीति में उसको अपना हिस्सा नहीं बना पा रहे हैं। तो अब वो दूसरे तरीके से आ गए, कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार ही वहां बन गई, और कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार बन गई तो नो डाउट वो कम्युनिस्ट, भारत के कम्युनिस्टों ने भी उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में चीन का ही साथ दिया था और आज भी कम्युनिस्ट जो हैं वो चीन के फेवर में वहां खड़े दिखाई पड़ रहे हैं और चीन की ही राजनीति के अनुसार वहां पर बाउंड्रियां तय कर रहे हैं। तो 1950 की जो ट्रीटी है वो ट्रीटी को इसका मतलब वो तोड़ रहे हैं, यूनिलेटरली तोड़ रहे हैं बिना नोटिस दिए। ये एक pacta sunt servanda international law में कहा जाता है। पैक्टा सन्ट सर्वेंडा का मतलब होता है कि all the parties are binded by the treaties. दो राष्ट्रों के बीच में अगर कोई ट्रीटी हुई है तो उस ट्रीटी से वो राष्ट्र बंधे हुए हैं और अगर वो matter international court of justice में जाता है तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस भी ट्रीटी के आधार पर ही निर्णय लेगा। और पैसिफिक सेटलमेंट की जहां तक बात आती है तो यूएनओ पैसिफिक सेटलमेंट में आर्टिकल 35, आर्टिकल 36 जो यूएन चार्टर का है उसके अनुसार भी पुरानी ट्रीटियों को ही हवाला देते हुए उसका सेटलमेंट करते हैं। तो अब हमारी 1950 की जो ट्रीटी है अगर वो तोड़ रहे हैं तो भारत सरकार को चाहिए कि वो पुरानी वाली, चूंकि 1950 की ट्रीटी ने 1816 की जो ट्रीटी थी, 1923 की जो ट्रीटी थी, उस ट्रीटी को उसने इनफेक्टिव बनाया था। 1950 की ट्रीटी अगर टूटती है तो 1816 की ट्रीटी अपने आप प्रभाव में आ जाएगी और जैसे ही 1816 की ट्रीटी अपने आप प्रभाव में आती है तो भारत सरकार को तुरंत क्लेम कर देना चाहिए कि मधेशी लैंड हमारा है, इसलिए इस लैंड को वापस करो। संगौली की ट्रीटी के अनुसार ये लैंड मेरा है, आप केवल पहाड़ी क्षेत्र में है, तराई क्षेत्र में आपका कोई हिस्सा नहीं है। लेकिन चूंकि नेपाल और भारत के ऐसे संबंध रहे, नेपाल के जो राजगुरु रहे या नेपाल की जो सरकार रही, उन्होंने अपने कुलगुरु के रूप में गोरखनाथ जी को माना। गोरखनाथ जी से मतलब गोरखनाथ पीठ, जो नाथ संप्रदाय है जहां से योगी आदित्यनाथ जी आते हैं, गोरखनाथ पीठ के जो पीठाधीश्वर हैं उनको वो अपना राजगुरु सदैव से मानते रहे। इसलिए भारत और चूंकि हिंदू शासन है, भारत और नेपाल के प्रगाढ़ संबंध हमेशा से रहे। कम्युनिस्टों ने क्या करना शुरू किया, नेपाल में एक, भारत में जैसे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है वैसे ही वहां पर एचएसएस हिंदू स्वयंसेवक संघ काम करता है। हिंदू स्वयंसेवक संघ के सरसंघ चालक होते हैं, हिंदू स्वयंसेवक संघ का बाकायदा जैसा भारत में आरएसएस का स्ट्रक्चर है वैसे ही स्ट्रक्चर है। और हिंदू स्वयंसेवक संघ हिंदू होने के नाते वो भारत के फेवर में हमेशा खड़े दिखाई पड़ते हैं। वहां की जो राष्ट्रीय कांग्रेस है वो भी भारत के पक्ष में खड़ी दिखाई पड़ती है, जो वहां की राष्ट्रीय जनता पार्टी है वो भी भारत के पक्ष में खड़ी दिखाई पड़ती है। केवल एक पार्टी जो भारत का विरोध करती है वो communist party of Nepal. Communist party of Nepal ने जो राजशा-, राजशाही खत्म की उसमें उनका बड़ा रोल है। कैसे किया उन्होंने? पहले उन्होंने डेटा बदला, स्ट्रक्चर बदला वहां की यूनिवर्सिटीज, वहां के कॉलेजेस में, और वहां पर पुस्तकें छापनी शुरू की। और यह कहा उन्होंने कि रामायण उठाकर देख लीजिए, क्योंकि मैं व्यक्तिगत एचएसएस के लोगों से कई बार मेरे को मिलने का अवसर मिला और मैंने उनसे पूछने की कोशिश की कि भाई आपके यहां भारत और नेपाल के डिस्प्यूट क्या है, ये मैं बात बता रहा हूं आज से 8-10 साल पहले की।
तो उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ एक नई चुनौती सामने आई है और वो ये है कि हमारी जनता के बीच में लिटरेचर छाप छाप कर, भाषण दे देकर कम्युनिस्टों ने यह बताना शुरू किया है कि रामायण उठाकर देखो, रामायण में जो आ, मिथिला नरेश की भूमि है वो अयोध्या उसका बॉर्डर होता है, सरयू के इधर तक हम हैं और सरयू तक हमारा क्लेम बनता है। और साथ में 1816 से पहले जो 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 आज का गढ़वाल का क्षेत्र है, जो आज का कुमायूं का क्षेत्र है, जो उस आज का सिक्किम का क्षेत्र है, इस क्षेत्र में हम कर वसूली करते थे। यानी कि यहाँ के इंडिपेंडेंट जो रूलर होते थे, छोटी छोटी राजशाहियां होती थी, वो हमको अधिपति मानते थे और हमको कर देते थे, वो लैंड हमारा है। इसी प्रकार लद्दाख तक कभी हम रहे हैं तो वो लैंड हमारी है। ये बात कहनी शुरू की और राजशाही ने भारत को ये लैंड दान में दे दी और भारत जो है इलीगली ऑक्यूपाइड है। ये कई वर्षों से चीन के द्वारा प्रोवाइड किए गए डेटा के आधार पर कम्युनिस्टों ने वहां पर एक भ्रम फैलाना शुरू किया। और आप जानते हैं कि इस प्रकार के सेंटिमेंट अगर फैलाए जाएं तो किसी भी देश में किसी भी स्थान में बड़ी आसानी से वहां मूवमेंट चलाया जा सकता है। हमारे देश में भी कुछ यूनिवर्सिटियां ऐसा ही लगातार करती हैं, उसमें जेएनयू भी शामिल हो सकती है, उसमें जादवपुर यूनिवर्सिटी शामिल हो सकती है, उसमें जामिया मिलिया शामिल हो सकती है। ऐसी बहुत सारी यूनिवर्सिटियों में हमारे यहाँ कम्युनिस्ट मॉडल चलता है जो भारत में कॉन्फिडेंस बिल्डिंग के अगेंस्ट में काम करे, चाहे वो पाकिस्तान के नाम से करे, चाहे वो कम्युनिस्ट के नाम से करे, चाहे वो देवी देवताओं के नाम से करे, चाहे वो हिंदुओं के नाम से करे, हिंदू डिवीजन में करे, कभी वो मूल निवासी आंदोलन खड़ा करे, कभी वो कम्युनिस्ट आंदोलन खड़ा करे, कभी वो आर्य समाज को आर, आर्यों को विदेशी बताए। ये सब कम्युनिस्टों का मॉडल भारत में भी है। वैसा ही एक मॉडल नेपाल में आया और उसने अपनी सरकार बना ली। सरकार बनाने के बाद इसी आधार पर उन्होंने राजशाही खत्म की कि राजा तो भारत के पक्ष में खड़ा है और पूरे नेपाल को राजा दे देगा भारत में। और ये सच भी है कि कभी नेपाल ने जिस समय ये एक्सेशन चल रहा था, जिस समय भारत नया बन रहा था उन्नीस सौ सैंतालीस में, उस समय भी नेपाल के राजा ने अनऑफिशियली भारत सरकार के साथ ये बातें करनी शुरू की थी कि क्या हम भी भारत का ही हिस्सा बन जाएं, जैसे बाकी प्रिंसली स्टेट बन रहे हैं तो भारत एक अक्षुण्ण भारत बन जाएगा और चीन की समस्या से सदैव के लिए हमको आराम मिल जाएगा। लेकिन भारत सरकार ने उस समय नेपाल को अपने में नहीं मिलाया, क्योंकि वो भारत सरकार चाहती थी एक ट्रांजिशन एरिया रहे जो चीन और इंडिया के बीच में एक नेचुरल बॉर्डर बन, बना रहे, इसलिए वो हमारा हिस्सा उस समय नहीं बना। ये सारी बातें जो पॉजिटिव थी उनको निगेटिव करके नेपाल की जनता के बीच में एक अविश्वास प्रस्ताव, एक अविश्वास पैदा किया गया। उस अविश्वास अविश्वास का नतीजा निकला कि राजशाही को समाप्त कर दिया गया। अब कांग्रेस की सरकार वहां बन गई, यानी कि जो भारत के पक्ष में है। उस सरकार को हटाने के लिए भी जितने कॉन्फिडेंस बिल्डिंग यहां होते भारत सरकार के साथ, उन कॉन्फिडेंस बिल्डिंग को समाप्त करने के लिए वहां वो पैदा किया जाता है कि भारत ने हमारी बहुत बड़ी टेरिटरी कब्जा करके रखी है। वो इतना तो बताते हैं कि मिथिला नरेश का ये शासन था, लेकिन वो ये नहीं बताते हैं कि भगवान राम उस समय चक्रवर्ती सम्राट हुए, और चक्रवर्ती सम्राट का मतलब होता है कि जो जितनी भी राजशाहियां छोटी छोटी हैं वो सब उसके मातहत आ जाती हैं राजशाही के, यानी कि चक्रवर्ती सम्राट के। तो जब भगवान राम ने सूर्य में वो वो अश्वमेध यज्ञ किया, तो उस यज्ञ में मिथिला भी भारत का ही हिस्सा बन गया, मिथिला भी अयोध्या का ही हिस्सा बन गया। ठीक, अब अगर उसकी बात, रामायण की बात पर हम विचार करेंगे तो मिथिला एक इंडिपेंडेंट स्टेट हो सकता है, कंट्री नहीं। मिथिला जो है वो साकेत यानी कि आज की अयोध्या, अयोध्या का हिस्सा होगा, और चूंकि सेंट्रल गवर्नमेंट उस समय अयोध्या में बैठा करती थी इसलिए वो हमारी एक स्टेट की तरह होगा। ये नहीं बताया होगा, ये मैं बताता हूं। इसलिए आज की तारीख में ये नेपाल की सरकार को चाहिए, आज की तारीख में नेपाल की जनता को चाहिए कि ये जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग 1950 में हुई थी, इस कॉन्फिडेंस बिल्डिंग को बरकरार रखा जाए। अदरवाइज अगर ये डिस्प्यूट आगे बढ़ता है तो आधा नेपाल बेरोजगार हो जाएगा, क्योंकि नेपाल का एक बहुत बड़ा यूथ हिंदुस्तान में आकर काम करता है और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन, हमने कॉन्स्टिट्यूशनली उनको यहां पर जॉब करने का, यहां पर काम करने का, यहां सरकारी नौकरी करने की अनुमति दी है। क्यों? क्योंकि ऑफिशियली वो हमारा हिस्सा है, हम उस, वो हमारा प्रोटेक्टोरेट स्टेट है, उसके हम संरक्षण के नाते रहते हैं और वो हमारा प्रिंसली स्टेट कभी हुआ करता था। इसलिए इन विवादों को समाप्त करने के लिए मुझे लगता है कि भारत सरकार इस पर अब इनिशिएट करे, जैसे वो ऐसा करते हैं तो भारत सरकार अब इनिशिएट करे और 1816 की ट्रीटी को सामने लेकर आए और मधेशी लैंड पर अपना कब्जा या, या कब्जा वापस मांगे। चूंकि उन्नीस सौ चौरानवे में जो चीन, जो, जो, जो पाकिस्तान ने हमारी लैंड कब्जा करके रखी है जम्मू कश्मीर की, उसको 22 फरवरी सन उन्नीस सौ चौरानवे में संसद ने एक प्रस्ताव पारित करके ये कहा था यूनानिमसली कि जो लैंड हमारी पाकिस्तान ने कब्जा करके रखी है उस लैंड को वापस लेना हमारा अंतिम उद्देश्य है। उसी तर्ज पर कम्युनिस्टों ने अब कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना को भड़काकर ये प्रस्ताव पास करवाया कि नेपाल का नक्शा चेंज किया जा सकता है। क्या भारत यूनिलेटरली कोई नक्शा चेंज कर सकता है? क्या कोई भी कंट्री अपना जो नक्शा, ऑफिशियल नक्शा पिछले 50 साल, 60 साल, 100 साल से चला रहा हो, 1860 16 से जो चला रहा है या 1950 से जो चला रहा है, उस नक्शे को यूनिलेटरली चेंज कर सकता है क्या? या वो कर भी लेता है, चलो हमने कहा कि चीन हमारा ऐसा है, तिब्बत हम अपने में दिखाने लगे, तो क्या ये इंटरनेशनल लॉज का उल्लंघन नहीं है? क्या ये यूएनओ में जब आप प्रवेश कर रहे हैं तो यूएनओ में प्रवेश करते समय एक दूसरे की सॉवरेनिटी के अक्षुण्ण रखेंगे, एक दूसरे का सहयोग करेंगे, पड़ोसियों से झगड़ा नहीं करेंगे और किसी भी प्रकार से किसी की लैंड पर कब्जा नहीं करेंगे या लैंड पर क्लेम नहीं करेंगे, यह उन इंटरनेशनल ट्रीटियों का उल्लंघन नहीं है? इसलिए मुझे लगता है कि दो तीन रास्ते इसमें बनते हैं कि जैसे ही 1950 की ट्रीटी कैंसिल होती है तो 1816 की ट्रीटी पर हम पहुंच जाएंगे, और दूसरा हम इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जा सकते हैं। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाकर हम 1816 की ट्रीटी को क्लेम करें और पैक्टा सन सर्वेंडा के अनुसार, यूएन चार्टर के अनुसार हम वहां पर ये कहें कि यूनिलेटरली ये कैसे नक्शा चेंज कर सकते हैं और हमें 1816 की ट्रीटी का, चूंकि 1950 की जो ट्रीटी है उसको कैंसिल करने का राइट है, दोनों पार्टियों को लिखा गया है, इसलिए 1816 की ट्रीटी को कैंसिल करने का राइट नहीं है। उसमें यह भी लिखा गया कि नेपाल की राजशाही, नेपाल की सरकार कभी भी इन तराई लैंडों पर अपना क्लेम नहीं करेगा। यह 1816 की ट्रीटी के टेक्स्ट हैं।
इन सबको ध्यान में रखते हुए मुझे लगता है कि भारत बहुत पॉजिटिव है और इस समय, इस नाजुक घड़ी में भारत शांत है। भारत केवल उनको, उनके एम्बेसडर को बताता है कि भाई ये आप गलत कर रहे हैं। भारत एग्रेसिव नहीं है, ये एक अच्छी बात है। और भारत इस पक्ष में है कि चूंकि वो हमारा ही बच्चा है इसलिए उसको हम कभी ना कभी बैठकर हमको ही बात करनी पड़ेगी। अगर हम उससे विरोध में जाते हैं तो चीन उसके और नज़दीक आता है और जैसे जैसे चीन नज़दीक आएगा, हम सब जानते हैं कि चीन ने तिब्बत के साथ भी यही खेल खेला था। चीन ने जितने एरिया कवर किए हैं उन सभी एरियो में यही गेम खेलकर उन्होंने उसको अपना हिस्सा बना लिया। चूंकि कभी नेपाल चीन का भी हिस्सा रहा है, चूंकि ने, चीन नेपाल तक रहा है, इसलिए ये चीन भविष्य में कह सकता है जिस प्रकार तिब्बत पर कभी चीन का कब्जा रहा होगा, लेकिन स्वतंत्रता के समय पर तिब्बत एक स्वायत्त स्टेट था, प्रोटेक्ट, हमारा प्रोटेक्टेड स्टेट था, लेकिन उन्होंने कहा कि साहब सन 1700 में ऐसा हुआ था, सन 1600 में ऐसा हुआ था, इसलिए हमारा क्षेत्र है और उन्होंने कब्जा कर दिया और हमने उस पर रिटेलिएट नहीं किया। ऐसे ही यहां पर नेपाल में भी वो भविष्य में ये क्लेम करेंगे कि ये हमारा 1700 में ऐसा हमारा हिस्सा था, 1600 में आप हमको टैक्स दिया करते थे, 1800 में, और भारत से संबंध ऑलरेडी प्रगाढ़ हो चुके होंगे, खराब हो चुके होंगे, इसलिए भारत की सेनाएं जो थोड़ी बहुत वहां पड़ी हुई हैं या जो जो हमारी ट्रीटियां हैं वो समाप्त हो चुकी होंगी और नेपाल चीन का हिस्सा हो जाएगा। ये भारत को भी सोचना चाहिए और ये नेपाल को भी सोचना चाहिए। ये नेपाल की कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार अगर नहीं सोच पा रही है तो नेपाल की जनता को सोचना चाहिए। हर एक नेपाली का ये कर्तव्य बनता है कि वो सोचे कि डिस्प्यूट बढ़ाना है या डिस्प्यूट समाप्त करना है। मुझे लगता है कि मैंने एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश की। धन्यवाद।
इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड प्लस फ्री क्लासेस का लाभ ले सकता है।